I hope you are well. हाँ जी फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्राइवेट हायर के रिगार्डिंग कुछ क्वेश्चन आंसर्स जो आपको हेल्प कर सकते हैं आपके थ्योरी एग्ज़ाम के लिए। एक्चुअली बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो प्राइवेट हायर wolverhampton काउंसिल का एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, but some time due to key questions और सम सिली मिस्टेक्स की वजह से उनका जो थ्योरी टेस्ट है वो क्लियर नहीं होता। तो मैंने अपना टेस्ट खुद क्लियर किया है, तो मेरे को पता है कौन कौन से क्वेश्चंस आते हैं, किस टाइप के आते हैं और कैसे आप क्लियर कर सकते हो। मे बी मेरी इस वीडियो अगर आप एंड तक देखोगे तो इसमें आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी, और अगर आप भी वो सिली मिस्टेक्स करते हो जिसकी वजह से आपका जो थ्योरी एग्ज़ाम है क्लियर नहीं होता की क्वेश्चन की वजह से, तो मे बी आप इसमें से हेल्प लेके अपना जो एग्ज़ाम है वो क्लियर कर सकते हो। मैं अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग ये वीडियो बना रही हूँ, तो आपको हेल्प ज़रूर करेगी। तो एंड तक अपनी वीडियो एंड तक वीडियो को ज़रूर देखना। तो स्टार्टिंग हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। इसमें मैं आपको तीन और चार जो मेन बातें हैं वो क्लियर करना चाहती हूँ। फर्स्ट थिंग, टोटल जो क्वेश्चंस है वो ट्वेंटी एट क्वेश्चंस आते हैं, जिसमें से आपको twenty one question pass out करने हैं। ट्वेंटी एट क्वेश्चन में से आपको एट क्वेश्चन है जो की क्वेश्चंस होती हैं, और जो की क्वेश्चन की आपको लाइक आपको पता कैसे लगेगा कि वो की क्वेश्चन है, तो उसमें जो की क्वेश्चन है वो डार्क होते हैं थोड़े, जिसको आप बोल्ड बोल सकते हो। जैसे ये नॉर्मल फर्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, आप देख सकते हो स्क्रीन पे ये नॉर्मल लिखा हुआ है, बट जो इसका आंसर है वो मैंने डार्क करके लिखा हुआ है। तो ऐसे जो की क्वेश्चन है ना, की क्वेश्चन के जो क्वेश्चन क्वेश्चन है आपके, ठीक है, वो डार्क आते हैं। इसमें मैं आपको करवाऊंगी भी, की क्वेश्चन मैं आपको शो कर देती हूँ। लाइक फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, व्हेन ट्रांसपोर्टिंग, तो इसका देखो जो पैटर्न है थोड़ा सा बोल्ड करके लिखा हुआ है, ठीक है, थोड़ा सा डार्क है। तो जब भी आपने एग्ज़ाम देना है तो उसमें से आप चेक कर सकते हो जो की क्वेश्चंस हैं वो कौन से हैं। तो स्टार्टिंग में जब आप अपना क्वेश्चन पेपर ओपन करते हो, ठीक है, तो उसमें डार्क कलर के होते हैं की क्वेश्चन, और उन की क्वेश्चन को आपने ध्यान से करना होता है, उनमें से आप कोई भी मिस्टेक नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आपका एक की क्वेश्चन भी रॉन्ग हो जाता है देन आप, आप अपना टेस्ट है जो थ्योरी का वो पास आउट नहीं कर सकते। तो फर्स्ट थिंग जो की क्वेश्चन की ये है, जब भी आपने अपना एग्ज़ाम देना है तो फर्स्ट आपने की क्वेश्चन चेक करनी है। एट की क्वेश्चन होते हैं जिसमें से आपको एट के एट करेक्ट करने हैं, इसमें से आप कोई भी जो की क्वेश्चन है वो रॉन्ग नहीं कर सकते। और सेकंड जो मिस्टेक है, मोस्ट ऑफ कैंडिडेट्स क्या करते हैं, जैसे कुछ क्वेश्चन आती हैं जिसके लास्ट में लिखा होता है चूज द टू आंसर्स, उसमें आपको टू क्वेश्चन सॉरी टू जो आंसर्स हैं वही आपको टिक करने हैं। अगर आप उसमें से एक आंसर टिक कर देते हो तो वो आपका जो क्वेश्चन है वो रॉन्ग हो जाता है। तो वो भी मैं आपको एग्जांपल यहाँ पे शो करती हूँ कैसे वो क्वेश्चंस आते हैं। अभी ये देख सकते हो आप स्क्रीन के, ये सभी सभी हम डिस्कस करेंगे।
तो जैसे जो टेंथ क्वेश्चन है, in what way should you assist passengers, choose two answers. तो इसमें से जो भी ऑप्शन है, जैसे फोर ऑप्शंस हैं आपके पास, तो फोर ऑप्शन में से आपने टू ऑप्शन को टिक आउट करना है। अगर आप टू ऑप्शन को टिक आउट करते हो तभी जाके जो आपका आंसर है वो करेक्ट होता है। अगर आप टू ऑप्शन को टिक आउट नहीं करते तो आपका जो आंसर है वो करेक्ट नहीं होता। और थर्ड थिंग और एक और है जो मोस्टली मिस्टेक्स करते हैं कैंडिडेट, उसमें ये चीज़ है जब आप क्वेश्चन को रीड करते हो तो क्वेश्चन को फुल रीड किया करो, क्योंकि सम टाइम ऐसा होता है जो आपकी फर्स्ट है, फर्स्ट लाइन है, ठीक है, फर्स्ट लाइन में आपका कुछ और लिखा होता है और जो लास्ट लाइन होती है उसमें आपका कुछ और होता है। लाइक उसमें आपके कनेक्टर्स यूज़ किए होते हैं, बट, हाउएवर, तो जैसे ऐसे वर्ड आते हैं ना आपके क्वेश्चन में, तो फर्स्ट लाइन में उसका मीनिंग कुछ और होता है, बट उसके बाद अगर हाउएवर लग जाता है तो जो लास्ट लाइन है उसका जो मीनिंग है वो डिफरेंट बन जाता है। तो जब भी आपने क्वेश्चन अपनी ऑप्शंस को रीड करना है, टिक करनी है, तो उसमें आपने फर्स्ट क्वेश्चन देखना है अच्छे से, फर्स्ट क्वेश्चन में क्या मीनिंग है और जो लास्ट क्वेश्चन है उसमें क्या मीनिंग है। तो उसके बाद आप अपनी ऑप्शंस को रीड कर सकते हो और ऑप्शंस रीड करने के बाद आपने टिक आउट करनी है। नेक्स्ट थिंग जो मैं आपको बताना चाहती हूँ वो ये चीज़ है, जब भी आप अपनी ऑप्शंस को टिक करते हो उसको एलिमिनेट करना सीखो। एलिमिनेट मीन्स एलिमिनेट मेथड है, क्योंकि ये मैं उनके लिए देख, एक तो है कैंडिडेट्स सभी को जो लाइक कार ड्राइविंग का लाइसेंस सभी के पास होता है, ठीक है, तो उनको बहुत अच्छे से कार चलानी आती है। बट सम टाइम उस कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जिनको इंग्लिश में प्रॉब्लम आती है, जिनकी जो इंग्लिश लैंग्वेज है वो अच्छी नहीं है, जो इंग्लिश लैंग्वेज कम अच्छी है, वो मीनिंग्स कंसिडर नहीं कर पाते प्रॉपर तरीके से, तो उनके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहती है। तो उसमें आप क्या कर सकते हो, आपकी जो ऑप्शंस है उसको आप एलिमिनेट कर सकते हो। अगर मैं पंजाबी में बोलूँ एलिमिनेट में, जैसे आपके पास फोर ऑप्शन है, आपने क्वेश्चन भी टिक कर, आपने क्वेश्चन रीड कर लिया, क्वेश्चन रीड करने के बाद आपने ऑप्शंस देख ली भी इसकी ये फोर ऑप्शंस आ रही हैं, उन फोर ऑप्शन में से आपने फॉर एग्जांपल आपने बी ऑप्शन टिक कर दिया, तो जो बी ऑप्शन आपने टिक किया है उसको आपने क्यों टिक किया है उसको एलिमिनेट करके देखो, उसका बैक क्वेश्चन बना के देखो भी अगर मैंने बी ऑप्शन को टिक किया है क्या ये मैंने सही टिक किया और रॉन्ग। जैसे अभी हम एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको समझा सकती हूँ। जैसे अगर हम फर्स्ट क्वेश्चन रीड करते हैं, which two things shall be displayed and clearly visible to passengers in the vehicle, choose two answers. First में इन्होंने बोला भी आपको टू आंसर चूज करने हैं, badge, your terms and conditions, your family photography, licence. अगर आप privatehire की गाड़ी चला रहे हो फॉर एग्जांपल, तो उसमें आपको फोर ऑप्शंस दे रही है, ठीक है, तो आपने कौन सी जो टू थिंग्स हैं वो कैरी करनी है, क्लियर सॉरी जो क्लियर विजिबल होनी चाहिए पैसेंजर्स को इन द व्हीकल. जो भी आप गाड़ी चला रहे हो, कार चला रहे हो, उसमें से कौन सी जो टू थिंग्स हैं जो डिस्प्ले होनी चाहिए प्रॉपर तरीके से। तो फर्स्ट है बैच, आपको पता है अगर आप बैच आप privatehire का काम कर रहे हो तो बैच तो इंपॉर्टेंट है, वो तो विजिबल होना ही चाहिए। सेकंड है your terms and condition, third है योर फैमिली फोटोग्राफी, फोर्थ है लाइसेंस। तो अभी हमें इस पता है इसकी जो ऑप्शन है बैच और लाइसेंस है।
अगर आपने Badge भी टिक कर दिया और लाइसेंस भी टिक कर दिया तो इसका मीनिंग तो बन रहा है ना भी Badge आपने क्यों किया, क्योंकि ये सभी को शो करना ज़रूरी है। अगर आप टिक कर लेते हो C option your family photography, तो इसका कोई लॉजिक बन रहा है? नहीं बन रहा। तो ऐसे आप अपनी जो ऑप्शन है उसको एलिमिनेट करके देख सकते हो। समटाइम आप कंफ्यूज होते हो मैं ये टिक करूँ या ये टिक करूँ, तो उसमें आप एलिमिनेट ऑप्शन कर सकते हो। एलिमिनेट जब आप करोगे तो जो आपका 99% आंसर है वो करेक्ट जाएगा। तो ये भी मेथड आप यूज़ कर सकते हो। अभी हम Questions डिस्कस करते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, when can the holder of a privatehire vehicle licence driver a hackney carriage? कब हो सकता है? फर्स्ट ऑप्शन है नेवर, सेकंड है if they have the car available. So answer is a never. Third question है, what is the minimum age recommend for a passengers to travel in the front seat with normal belt side? अभी मिनिमम एज क्या है, उन्होंने कौन सी रेकमेंड की है पैसेंजर्स के लिए to travel in the front seat. Front seat पे जो मिनिमम एज है वो कौन सी होनी चाहिए? तो ऑप्शन है आपके पास 12, 6, 20 और 4। तो इसका जो आंसर है, करेक्ट आंसर है वो है 12। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें ये जो थर्ड क्वेश्चन है इसमें ये काफ़ी मतलब आ सकता है, चेंज करके आपको मॉडिफाई करके आपको क्वेश्चन आंसर आ सकता है। अभी यहाँ पे इन्होंने बोला what is the minimum age of recommend, तो मिनिमम एज आपको पता है कितनी है, 12 है। तो इसमें आपको बोल सकते हैं अगर कोई कैंडिडेट है, कोई बच्चा है 12 ईयर की एज से ऊपर है या फिर वो 12 ईयर का है, ठीक है, तो वो कहाँ पे बैठ सकता है। अभी इसमें से दो क्वेश्चन निकल रहे हैं। अभी इस क्वेश्चन में इन्होंने एज पूछा, बट नेक्स्ट क्वेश्चन में वो पूछ सकते हैं अगर कोई 12 ईयर्स का चाइल्ड है तो वो कहाँ पे बैठ सकता है और कहाँ पे नहीं बैठ सकता। तो ये दोनों चीज़ आपने ध्यान में रखनी है। अभी उन्होंने बोला what is the minimum age recommend for the passengers to travel in the front seat. तो देखो यहाँ पे आंसर क्या है, फ्रंट सीट पे वो बैठ सकता है। कितने साल का, 12 ईयर्स का, 12 साल का बच्चा फ्रंट सीट पे बैठ सकता है। अगर इसमें सेकंड क्वेश्चन मोल्ड होके आता है तो उसमें वो पूछेंगे अगर कोई चाइल्ड है 12 साल का तो क्या वो फ्रंट सीट पे बैठ सकता है, ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है। ऐसा क्वेश्चन भी आ सकता है आपको, अगर कोई बच्चा है 12 ईयर्स का तो वो गाड़ी में किस सीट पे बैठ सकता है, तो वहाँ पे ऑप्शंस होगी आपको। अगर फ्रंट साइड की ऑप्शन होती है तो वहाँ पे आप फ्रंट सीट की ऑप्शन को टिक आउट कर सकती हो। तो ये चीज़ थोड़ी सी मॉडिफाई करके भी आ सकती है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the appropriate action a taxi driver should take if they suspect a child is at risk of harm और abuse? Ignore the suspicions and continue the journey as usual. Report the concern to the local authorities or police as soon as possible. Inform taxi company after the shift and confront the abuse directly. तो इसका जो आंसर है, report the concern to the local authorities और police as soon as possible. Next question है, when transporting a child or vulnerable adult, what should the taxi driver obtain from their parent or guardian? Their contact numbers, the correct fare amounts, a signed permission from or consent to transport the passengers, a list of their favorite destinations. तो अगर आप किसी भी चाइल्ड और वेनरेबल एडल्ट को ले जा रहे हो तो उसमें क्या है, a signed permission from on और consent of transport the passengers. तो आपके पास क्या होना चाहिए, प्रॉपर कांस्टेंट होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the purpose of obtaining a DBS check for the taxi driver? Purpose क्या है जो DBS चेक्स का है? To get a discount on vehicle insurance, to have a record of their driving history, to verify their eligibility to work as a taxi driver, to ensure they do not have a criminal record that may pose a risk to vulnerable passengers. तो इसका आंसर है option D, to ensure they do not have a criminal record that may pose a risk to vulnerable passengers. DBS का मतलब क्या है भी आपका कोई भी क्रिमिनल रिकॉर्ड ना हो, उसके चेक करने के लिए आपका जो DBS है वो अप्लाई किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the Wolverhampton Council taxi badge? A decorative accessories for taxi drivers, a special discount card for taxi service, a certification indicating that a taxi driver is licensed by Wolverhampton Council, a membership card for taxi driver associations. A cert option है आपकी C, a certification indicating that a taxi driver is licensed by a Wolverhampton Council. Next question है, what is the key requirement for obtaining a Wolverhampton Council taxi badge? <clears throat> Demonstrating exceptional driving skills, having a personal vehicle, passing a series of assessment including background checks and vehicle inspection, owning a luxury vehicle. तो इसका ऑप्शन है C, passing a series of assessment including background checks and vehicle inspection. Next question है, where should you display your additional driver's badge? कहाँ पे आपको डिस्प्ले करना चाहिए? Top right of the front window, top of the car, top left front windscreen, outside of the car. So option है C, top left front windscreen. Next question है, in what way should you assist passengers? Choose two option. Help with luggage in and out of the car, walk in the house, carry luggage to and from, from the front door, help them count their money from their bag or wallet. So answer है इसका carry luggage to and front the front from the front door. Next question है, when your passengers get gets out of the private hire vehicle at the end of each journey, what must you do? Check the vehicle for any property left. Second option है check that you have all your money with you. So इसका आंसर है check the vehicle for any property left. Next question है जी, if you change your address, who must you notify within 7 day? आपको किसको नोटिफाई करना है 7 डेज में? Council, the DVLA, the police, the post office. तो किसको करना है आपने? काउंसिल। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ये आपको आ सकता है एग्जाम में। सो इसका आंसर है काउंसिल। मेरे को आया था एग्जाम में, सो इसलिए बोल रही हूँ ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, full and accurate records of every booking must be kept by who? Choose two answer. यहाँ पे देखो अभी उन्होंने बोला है टू आंसर्स को आपने टिक आउट करना है। तो ऑप्शन फर्स्ट है operator, DVLA, the passengers, the police. So right answer है first option operator and D option the police.
नेक्स्ट क्वेश्चन है जी आपका, what is the minimum age recommend for a passengers to travel in the front seat with normal seat belt? तो अभी देखो उन्होंने क्या बोला, what is the minimum age, ये क्वेश्चन हमने पहले भी किया था, तो इसका आंसर है आपका 12। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if you have any accident in your privatehire vehicle causing damage affecting the safely performance और appearance of the vehicle, when do you have to report it to licence services? Within 24 hours, within 72 hours, within 100 hours और विद इन 1 मंथ। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या है? Within 72 hours, option B. Next question है जी आपका, is it compulsory for a privatehire driver to wear a seat belt at all times? No और येस। तो इसका आंसर है नो। तो उन्होंने बोला it is compulsory for a privatehire driver to wear a seat belt at all time, तो ऑल टाइम उसको वियर करने की ज़रूरत नहीं है, सो इसका आंसर है नो। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, what must a licence holder do before using a compressed record keeping system? First option है get approval from the council, second option है get approval of the passenger. So इसका आंसर है get approval from the council. Next question है, who is responsible for a child of 13 wearing the seat belt in a privatehire vehicle when they are accompanied by their parents? So first option है the driver, second option है the passengers, third option है the mother and father. अभी क्या है देखो, वो 14 ईयर का नहीं है, अगर तो वो कोई भी कैंडिडेट, कोई भी बच्चा है जो वो 14 ईयर्स ओल्ड है तो उसकी खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। अगर वो 14 ईयर्स से नीचे है, जैसे 13 ईयर्स है, तो किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? ड्राइवर की। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, की क्वेश्चन में ये क्वेश्चन आपको आ सकता है। If a privatehire vehicle driver picks up a customer who has not booked the vehicle in advance, does the privatehire vehicle insurance cover this? Yes, no, does not matter. तो इसका आंसर क्या है? नो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, when can you charge for carrying an assistance dog being accompanied by a person with the disability? वो कब कैरी कर सकते हैं? Never, if they are dirty, if you do not like them, if they are blind and can be taken advantage. तो इसका आंसर क्या है? Never. When you have submitted your application, does this entitle you to immediately start work as a privatehire driver? First option है ए नो, सेकंड ऑप्शन है येस। तो इसका आंसर क्या है आपका? Answer no. नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जी, can a member of this public book a privatehire vehicle by going into the base? Yes और नो। सो इसका आंसर क्या है? नो। अभी टेस्ट 2 के क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे, जिसमें हमने जस्ट ओनली आंसर्स लिखी है मैंने, तो वो आंसर्स आप रीड कर सकते हो।
When working as a private hire vehicle driver where should you wear your badge? तो आपको कहाँ पे पहनना चाहिए? Upper part of body. Next question है where should you display your additional driver badge? आपको एक एडिशनल ड्राइवर बैज मिलता है जब आपको लाइसेंस देते हैं, तो वो किसके लिए होता है? Top left front wind screen के लिए आपको वहाँ पे पेस्ट करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the minimum number of passengers a saloon car licensed as a private hire vehicle can carry? कितने वो कर सकते हैं carry? 4 members. What is the maximum number of passengers a mini bus licence as a private hire vehicle can carry? 8. Next है, is a private hire vehicle always a private hire vehicle? Yes. Next question है, when can you remove the vehicle plates, door signs? कब कर सकते हो? Never. In what way should you assist passengers? आप जो पैसेंजर्स हैं उनकी हेल्प कैसे कर सकते हो? तो फर्स्ट है help with luggage in and out of the car. Second है carry luggage to and from the front door. और यहाँ पे भी आपने उनसे कंस्टेंट क्लियर लेना, क्लियर कंस्टेंट लेना है, क्या आप उनकी मदद कर, क्या कि फॉर एग्जांपल आप उनकी मदद करना चाहते हो तो फर्स्टली आपने उनसे पूछना है क्या मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ। अगर वो आपको क्लियर कंस्टेंट देते हैं तब आप उनकी हेल्प करोगे, अदरवाइज नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, when your passengers gets out of the private hire vehicle at the end of each journey what must you do? जब आपने अपनी जॉब फिनिश कर ली है तो आपने क्या करना है? Check the vehicle for any property left. Next question है, if you change your address who must you notify within 7 days? तो किसको आपने नोटिफाई करना है within 7 days? Council. Next question है, why do you need to wear your private hire vehicle badge and display your additional badge? किसको आपने डिस्प्ले करना है? So customer and the council can tell you are registered. वो आपको देख सके भी आप क्या है wolverhampton काउंसिल के साथ रजिस्टर्ड हो। What is the minimum age recommend for a passengers to travel in the front seat with normal seat belt? तो मैं ये चीज़ पहले भी आपको बता चुकी हूँ, 12। Which items are strongly recommended to be provided and maintained in the vehicle at all times? आपके पास फायर, सॉरी, फायर एक्सटिंग्विशर होना चाहिए एंड फर्स्ट एड किट होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the original certificate of insurance और a cover note can be inspected at any time by whom? किसके द्वारा वो चेक किया जा सकता है? पुलिस और काउंसिल के द्वारा। In what form do you the council require insurance documentation to be present, presented? Sorry, so is the original one. आपके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। Who may inspect the records of booking? कौन कर सकता है? Police and council. Next question है, full and accurate record of booking must be kept by who? इसमें आपको 2 ऑप्शंस दी गई हैं, तो two options, for example 2 option आपने लगानी है तो कौन सी लगाओगे? Operator and police.
When may a private hire vehicle driver not wear a seat belt when he is carrying fare paying passengers? Next question है, what should you do if you lose your private hire vehicle driver's badge? अगर आपका बैच लॉस हो जाता है तो आप क्या करोगे? Report to the council. Do you have to supply full and accurate information on your DBS criminal record check application form? इस जैसे आपकी उसमें हिस्ट्री जाती है, 5 ईयर की हिस्ट्री जाती है, और आप जो भी इंफॉर्मेशन फिल करते हो तो वो आपको करेक्ट देनी चाहिए और रॉन्ग देनी चाहिए। So correct, so answer is a yes. Next question है, when can the holder of a private hire vehicle driver a hackney carriage? Never, क्योंकि प्राइवेट हायर जो ड्राइवर है वो प्राइवेट हायर ही ड्राइवर है, वो हैकनी कैरेज नहीं हो सकता। तो ये कुछ क्वेश्चन थे जो मैंने नोट्स बनाए थे जिसमें से आपको हेल्प हो सकती है। तो आई थिंक सो इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिल गई होगी। अगर आप भी अपना जो एग्ज़ाम है फर्स्ट टाइम देने जा रहे हो, अगर सेकंड टाइम देने जा रहे हो तो आप इस वीडियो को देख सकते हो। तो इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। तो इस ऐसे ही आपको क्वेश्चंस आते हैं, देखो इसमें से क्वेश्चन भी आ सकते हैं आपको और थोड़े से मॉडिफाई करके भी आ सकते हैं। तो जब भी आपने एग्ज़ाम देना है तो मेक श्योर जो आपने क्वेश्चन है वो 2 और 3 टाइम्स रीड करना है अच्छे से और उसके बाद आपने उसको टिक करना है। तो ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इसमें मैं मोस्टली जो, अ, वीडियोस है, अ, डालती रहती हूँ। अगर आपको कोई भी और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप Whatsapp group ज्वाइन कर सकते हो, उसका जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रही हूँ। उसमें मोस्टली मैं जो keyquestions है वो प्रोवाइड करती रहती हूँ। ओके गाइस, टेक केयर, मिलते हैं एक न्यू वीडियो में।